हारने वाले मर्द हैं। ठीक बा।
जब लोकतंत्र और सत्ता में बैठे सत्ताधीश ही दमनकारी नीतियों के ऊपर कार्य करने लगे और जब सत्य की आवाज़ उठाने वाले लोगों के ऊपर ही डंडे बरसने लगे, तो समझिए कि लोकतंत्र अपने सबसे अच्छे दौर में तो बिल्कुल भी नहीं है। काफ़ी दिनों से एक कंट्रोवर्सी चल रही थी और मैं भरसक प्रयास कर रहा था कि मैं इसमें बात ना करूं और मैंने नहीं किया क्योंकि मैं इस चीज़ से थोड़ा सा अलग इसलिए था क्योंकि मैं बात कर रहा हूं Manish Kashyap की। आइडियोलॉजिकली मैं उसको थोड़ा सा, मेरा उससे जमता नहीं था, लेकिन जो भी है इसलिए मैं उसके बारे में बात नहीं करता था। लेकिन जब वो वीडियो मैंने देखी, उसकी आंखों में वो आंसू, वो पुलिस ले जाती है, उसकी फैमिली, उसका दर्द, तो अब चुप रहना भी मेरे लिए एक बहुत ही बड़ी बात है। ऐसी चीज़ों में भी चुप नहीं रहना चाहिए। उसका वे, द वे जैसा वो प्रेजेंट करता था, जितना एग्रेसिव हो जाता था, जिस तरीके से वो बात करता था, वो मुझे पसंद नहीं है। मुझे लगता है कि चीज़ें शांति से भी बात करके दिखाई जा सकती हैं, आराम से भी बात करके दिखाई जा सकती है। लेकिन अब मुझे समझ में आ रहा है कि कहीं ना कहीं वो एक इमोशनल आदमी था और भावनात्मक आदमी जो होते हैं ना, वो जल्दी दुखी हो जाते हैं, जल्दी क्रोधित हो जाते हैं, वो, वो इमोशनल हो जाता था। लेकिन उसके इस चीज़ को लेकर के जितना बड़ा, जितनी बड़ी बात की गई है, उसको उठा करके जेल भेज दिया गया उसके साथ, जबकि क्या गलती है उसकी। अगर as an law officer, as a court officer, अगर हम उसकी लॉ के पर्सपेक्टिव से बात करें, मैं आपको बता रहा हूं कि वो ज़्यादा दिन नहीं रहेगा, वो आ जाएगा, दो चार दस दिन में वो आ जाएगा बाहर। लेकिन जिस तरीके से उसे ट्रीट किया गया, क्या ये उसको डर, सिर्फ उसे डराने की कोशिश नहीं की जा रही? और ये बात हो सकता है कि आप मनीष को माने ना माने, हो सकता है, क्योंकि मैं भी नहीं मानता था, मेरा भी आइडियोलॉजिकली प्रॉब्लम है क्योंकि मैं थोड़ा शांत टाइप का आदमी हूं। लेकिन आप ये मानिएगा ना कि जब भी कोई प्रॉब्लम हुई है देश में, राज्य के किसी भी कोने में, मनीष वहां गया है, आवाज उठाया है उसने। ऐसा नहीं है कि वो छुप गया है, हर जगह, हर जगह, और जितना फाइनेंशियली हेल्प भी हो सके वो भी किया है। और उसको बदनाम करने के लिए एक चीज इन्होंने कहा कि इसके खाते से इतने रुपए पकड़े गए। अरे भाई, खाते से रुपए पकड़े जाते हैं क्या? अड़तालीस लाख रुपए अकाउंट में मिले, अरे गजब, खाते से रुपए पकड़े जाते हैं। आपके अकाउंट में पैसे तो पकड़े गए हैं, वो तो विजिबल है, वो तो बैंक डायरेक्टरी में है, आपके पास पूरा डेटा है, आधार कार्ड से लिंक्ड है, तो खाते में पैसे रखे जाते हैं। उसके खाते में उतना पैसा था, वो कमाया है।
ना कि आपने कोई बहुत बड़ी जीत कर ली है उसके खाते, जिसको चोरी करना वो पैसा खाता में रखेगा क्या, कि घर में गड्डी बना के रखेगा जैसे लोग रखते हैं। तो इस तरह की चीजें जो उसको डिफेम करने के लिए की गई। बहुत सारे चैनल्स देख रहा हूं जो उसको अब, जो कल तक उसके इंटरव्यू के लिए उसके पीछे घूमे, यही कहते हैं साथियों वक्त। कल तक उसके कहते थे कि एक बार हमारे चैनल पे आकर के बात कर लीजिए, तमाम ऐसे चैनल हैं जिनका साथ उसने दिया, कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट है, कोई कुछ है, कोई कुछ है, उन्होंने कहा आकर के एक बार बात कर लीजिए। वो गया, उनसे बात करी, उनकी हेल्प करी, लेकिन आज कोई उसके बारे में एक शब्द, मतलब सुख के सब साथी दुख में ना कोई, ये यहां पे देखा देखा रहा हूं मैं। इतना लोग डर गए हैं कि मतलब कहीं हम भी ना नप जाए। अरे क्या है भाई, उसके पहले जो भी तमाम आ, समाचार पत्र हैं उन्होंने ये बातें कही कि तमिलनाडु में इस तरह की दिक्कत हो रही है, उनके ऊपर कहीं नहीं कार्रवाई कर दे रहे हैं आप लोग। या फिर जब ट्वीट हुए, विधानसभा में बहस हो गई इस बात को लेकर के, तब कहीं नहीं कार्रवाई कर दी आप लोग। और कितने ही ऐसे न्यूज चैनल हैं जो बड़े-बड़े मीडिया हाउस हैं जो उस चीज को लेकर के बड़ी-बड़ी खबरें दिखा देते हैं और बाद में कहते हैं कि उनसे गलती हो गई और वो माफी मांग लेते हैं उस चीज को लेकर के और उनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होती। तो क्या ये ना समझा जाए कि एक लड़का जो सरकारी कामों को बहुत ही अच्छे तरीके से प्रेजेंट करके दिखा रहा था, उसने सिर्फ सरकार के विरोध कार्य नहीं किया है, उसने पुलिस वालों के लिए मदद मांगी है कि पुलिस वाले इनकी मदद, इनकी भी व्यवस्था कीजिए, जहां भी उसे जितना हो सका है, जितना सोसाइटी को आप उससे आइडियोलॉजिकली आप भले मनीष से अपने आप को दूर कर लें, लेकिन मनीष से जितना हो सका है उसने किया है। और उसके बाद इस तरह से कर लेना, बहुत से न्यूज चैनल हैं जो उसको तुम ताम करके बात कर रहे हैं आज के डेट में। कल जब वो खड़ा था अपने पूछ पर, तब तो उसके इंटरव्यू के लिए घूम रहे थे कि एक बार मेरे पास भी आ जाइए। और देखिए अब जरा लीगल एस्पेक्ट की बात करें तो क्या है, देखिए इसमें अगर सिर्फ अगर लोगों को लग रहा है ना कि मनीष इसलिए जेल चला गया, इस मामले में जेल चला गया, उसकी उसको जमानत नहीं मिली, तो आप समझिए कि बात यह नहीं थी, क्योंकि यह मामला इतना बड़ा नहीं है कि वो जेल चला जाएगा और वो एकदम खत्म हो जाएगा। उसके उन सारे जो जनता के लिए, जो आपके लिए, हमारे लिए जो उसने काम किए, जिसके लिए उसके ऊपर मुकदमे दर्ज हुए हैं, तमाम सरकारी कार्यों में बाधा, क्योंकि वो किसी भी कार्यालय में घुस जाता था, किसी से भी इंटरव्यू, किसी को भी कह देता था कि ये आपने क्या किया, कैमरा खोल के दिखा देता था कि ये आप गलत कर रहे हैं। उसके ऊपर इस तरह के तमाम मुकदमे डाल दिए, डाले गए हैं कि आपने सरकारी काम में बाधा डाला है। और इन 12-13 मुकदमों को दिखा करके ऑनरेबल कोर्ट के सामने यह प्रेजेंट कर दिया गया कि this man is habitual offender, इसका हमेशा से गलत काम करने का। लेकिन जब कोर्ट इन सारी चीजों को देखेगी आराम से, समझेगी कि भाई क्या है, लेकिन फिलहाल तो कोर्ट के नजर में प्रथम दृष्टिया जो है वो हैबिचुअल ऑफेंडर दिख रहा है कि 12-13 एफआईआर हो गया, लेकिन वो 12-13 एफआईआर क्या आपने खेत के लिए किया है जी?
खेत की लड़ाई के लिए उसके ऊपर एफआईआर हो गए हैं, जमीन की लड़ाई के लिए, अपने घर के लिए, अपने परिवार के लिए एफआईआर हुआ है क्या? उसकी जितनी भी एफआईआर है वो पब्लिक सेक्टर की है, पब्लिक के हितों के लिए किया है उसने। और आज जब उसका बुरा वक्त आया तो सब कन्नी काट गए, चाहे बड़े बड़े यूट्यूब चैनल, एजुकेशनल चैनल, हाँ, किसका किसका नाम लो, नाम लेना भी बेकार है, लेकिन आप लोगों ने देखा होगा ना कि हर आदमी ने उसे बुलाया, वो भी गया, उसने भी साथ दिया, हर आदमी को सम्मानित किया, छोटा बन के रहा। लेकिन आज जब उसका बुरा वक्त आया तो कोई उसके साथ नहीं खड़ा है। लेकिन मैं सिर्फ ये वीडियो के माध्यम से नहीं बता रहा हूं, मैं एज एन कोर्ट ऑफिसर जितनी हमको आती है, जितना कानून का नॉलेज है, हम प्रयास करेंगे। अगर मनीष के संबंधित कोई आदमी है जो जुड़ा हुआ है, जो परेशान है, जो मनीष के टच में है, अगर वो मुझसे संपर्क करना चाहे तो लिंक आपको पता है, मेरी वेबसाइट है अमित पांडे की, वहां पे आकर के आप गूगल में जाकर के मेरा नाम सर्च कर लीजिएगा, आपको मेरी वेबसाइट मिल जाएगी लाइट ऑफ लॉ के नाम से, light of law with A B D A D B Amit, Google में सर्च कीजिएगा, मेरी वेबसाइट मिल जाएगी, वहां से हमसे कनेक्ट कर लेना, कम्युनिकेट कर लेना, जितनी भी हो सकेगी हम कोशिश करेंगे। क्योंकि मैं कह रहा हूं कि मैं प्रयास करूंगा, क्योंकि वो रोता हुआ चेहरा यार, वो हमेशा लड़ा है तो अपने लिए नहीं लड़ा है, अपने घर के लिए नहीं लड़ा है। और क्या जिस मुद्दे को लेकर के भेजा गया है, क्या ये सच नहीं है कि गुजरात में Bihar के वर्करों को पीटा गया, पीटा जाता है? क्या ये मीडिया ने नहीं दिखाया है? क्या महाराष्ट्र में नहीं पीटा जाता है? कहां कहां से पलायन नहीं हो रहा है, कहां कहां पिटाई नहीं हो जाती है? तो क्या ये मुद्दा बस इतना सा है कि ये मामला सही है या गलत है? ये सच नहीं है कि हर जगह होता है कुटाई, कहीं भी कोई थप्पड़ खींच देता है। तो अपनी नाकामयाबी को आप छुपा तो रहे हैं बहुत तबीयत से, लेकिन एक आदमी को नाप दिए आप इस तरीके से कि उसको उठा के जेल भेज दिए। जबकि उसके ट्वीट को देखा जाए अच्छा सा, तो उस ट्वीट में भी उसने ये नहीं कहा कि वो उसकी खबर है, उसने कहा कि इस, इस फला आदमी ने किया है, जिसने ये खबर दिखाया उसको आप नहीं देख रहे। तो क्या ये प्लान्ड ही नहीं है उसको फंसाने का? एक गलत खबर दे दी गई और उसकी गलती सिर्फ इतनी है कि उसको बिना वेरीफाइड किए उसने जो है खबर चला दी, क्योंकि वो उसे लगा कि यार बिहारियों पे अत्याचार हो रहा है, साथियों पे अत्याचार हो रहा है, जनता पिट रही है, उसके साथी पिट रहे हैं, उसने दिखा दिया। तो ये जो है इसको लेकर के आप अपनी राय जो है रखिएगा, बाकी हमसे जो प्रयास हो सकता है मैं अपने स्तर पे प्रयास करूंगा। और हाँ, शब्दों का चयन जो भी कीजिए सही तरीके से कीजिए, क्योंकि अब जो है यहां पर आपको लिबर्टी नहीं मिलने वाली है। और इसीलिए मैंने भी शब्द एज एन कोर्ट ऑफिसर, मुझे तो पता है कि शब्द कैसे चुने जाते हैं, तो मुझे किसी का घंटा डर नहीं है। मैं गलत करूंगा तब जो भी कर रहा हूं कानून की दृष्टि से सही कर रहा हूं, न्याय की दृष्टि से सही कर रहा हूं, तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है। तो शब्दों का चयन सही तरीके से कीजिएगा कहीं भी, और आगे देखते हैं क्या कर सकते हैं। आपका समर्थन, और अगर आप मेरी बात से एग्री करते हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, और बाकी देखते हैं क्या कर सकते हैं साथियों। प्रणाम।